अगर आप भी देर राद तक फोन चलाते हैं और लंबे समय तक वर्टसप और चैटिंग करते हैं तो साथ भान हो जाईए क्योंकि आप ठगी का शिकार हो सकते हैं जी हां हर्याणक साइबर सेल की तरफ से ये जानगानी दी गई है कि किस तरह से साइबर ठग अब लोगों को अपना शिकार बना रही है भीवानी साइबर सेल के इंचार्ट रमेश कुमार ने बताया कि देर रात तक फोन पर वटसप चलाने वाले लोगों को आजकल साइबर ठग वीडियो कोलिंग कर रही है और जैसे ही आप कॉल रिसीव करते हैं तो आपके सामने लड़की का अश्रील वीडियो चल पड़ता है और आपकी वीडियो रिकोर्ड कर ली जाती है जिसके बाद कॉल रिसीव करने वाले को वीडियो वैरल करने के नाम पर ब्लैक मेल किया जाता है फिलाद ऐसे मामले लगातार हजियाना से सामने आ रही है और अगर आपके पास भी कोई ऐसा कोल आता है तो आपको क्या कदम उठाना चाहिए और कैसे इन साइबर ठगों से बचना चाहिए इस बारे में खुद विवानी साइबर सेल के इंचार्ज रमेश कुमार ने विस्तार से बताया है तो एक बार आप भी विवानी साइबर सेल के इंचार्ज रमेश कुमार की ये पूरी वीडियो देखिए जो इस बारे में विस्तार से बता रही है हलो दोस्तों मेरा नाम रमेश कुमार साइबर सेक्रोटी इंचाल बिवानी हरियाना से मैं आपके लिए एक महत्वर्ण वीडियो बनाने जा रहा हूं ये उन साथियों के लिए जरूरी है जो फोन का इस्तमाल करते हैं वाटसप चलाते हैं और लेट नाइट तक मोबाईल का इस्तमाल करते हैं हमारी वहर बहन बेटियां जो घर से बाहर उस्टल में रहती हैं उनके लिए भी एक बहुत ज़रूरी है अगर आपकी बेटी वहन जो बाहर उस्टल में है उस तक ही वीडियो पहुंचने बहुत जरूरी है क्योंकि इस समय एक ऐसा गिरो स्क्री है जो वाटसप पर वीडियो कोल करते हैं अगर आप जाने जाने में वाटसप वीडियो कोल उठा लेते हैं तो दूसरी तरफ से अगर जेंस फोन उठाता है तो आगे से महिला की असली वीडियो चला देते हैं और आपका चेहरा उसकी स्क्रीन पे चला जाता है और वो उसी स्क्रीन रिकोर्डर का फाज़ा उठा के आपकी स्क्रीन का आपकी स्क्रीन पे जो चल रहा है चलचीत तर चल रहा है सेम आपका चेहरा उसकी स्क्रीन पे चला जाता है और उसका स्क्रीन रिकोर्डर से रिकोर्ड करके एक क्लिप तयार करके आपके फोन पर वटसअप पर भेजा जाता है उसके बाद खेल शूरू होता है बलेक मेलिंग का एक पुलिस अंदिकारी बनके दिली से कोलाती है होती कि यह दिली से लेकिन ऐसा दर्शाय जाता है कि मैं दिली क्राइम ब्रांच से बल रहा हूं मैं फलाना क्राइम ब्रांच से बल रहा हूं उसके वटसप पे एक तुरिस अधिकारी की फोटो लगी मिलेगी आपको धंकाए जाएगा कि आपने ऐसे जबर्दस्ती किसी महिला के वीडियो बनवाई है और आपका चैरा भी उस पे दिख रहा है और आपके खिलाब कंप्लेंड आई है अगर आप उसको रोबना चाहते हैं तो आप उनसे बात कीजिए जो जैसा कह रहे हैं वैसा कीजिए अन्नत आपके खिलाब कारवाई की जाएगी फिर दूसरी कोल आएग कि आपके आपने ऐसे एक वीडियो बनाई है और जबर्दस्ती ऐसा किया है आपकी सोचल मीडिया पे आपकी वीडियो वारेल की जाएगी मैं वाटसप से बोल रहा हूँ मैं यूटूब से बोल रहा हूँ इस परकार से आपको भरमित करके प्रेसराइज किया जाएगा गलती से वो कोल उठ गई तो उसका चेहरे के साथ दुसरी तरफ जेंट्स की क्लिप चला के वो वीडियो रिकॉर्टिंग की जा सकती है तो आपसे अन्रोद है सिरफ इतना अन्रोद है कि ऐसी कोई भी वाटसप पर अंजान नम्बर से आने वाली कोल को नए उठाएं यह है संदेश हमारे समाज की आपके परिवार के हर बेनमेटी तक पहुंचना चाहिए उसको आप जागरूप कीजिए सजग कीजिए कि जाने जाने में भी कोल ने उठे कई बार ऐसा होता है कि आप स्याम की समय या मोर्निंग में बातरूं में ना रहे हैं बच्चे ने पिछे से फोन उठाया पापा की कोल आई है बाई की कोल आई है और कोल पिक करके आपको बातरूं में पकड़ा जी और उसी दोरान स्क्रीन रिकोर्डर ओल कर लेते हैं और आप भी अर्द नगन अवस्था में अगले की स्क्रीन पर चले जाएंगे समाज में आप किस किस को ऐसा संदेश देंगे कि नहीं ये मेरा जूटा है ये सचा नहीं है ये है वो आप टेंसन में आ जाएंगे तो इन चीजों से बचने के लिए आप से अन्रोध है कि इस मुहिम को आगे बढ़ाईए और जादा से जादा ये वीडियो आम जंता तक आपके प्रिवार के सभी सदोश्र तक पहुंचाए अगर फिर भी किसी के साथ आप ऐसा हो जाता है तो गवराना नहीं है बिल्कुल भी उनके दवाव में बिल्कुल नहीं आना है सिर्फ आपको वर्टसब पे जिस वर्टसब नमबर से आपके पास वीडियो आ रही है उसी को रिपोर्ट कर सकते हैं वर्टसब पे भी रिपोर्ट का अफसन आता है नए तो यह आपने विवानी साइबर सेल के इंचार्ड रमेश कुमार को सुना जिनोंने वर्सब पर हो रही ठगी के बारे में विस्तार से बताया साथ ही ये भी बताया कि कैसे ऐसे ठगों से आपको साबधान रहना है इधर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि महेंदरगर लोकसवा सीर से बीजेती सांसा धरंबिर सिंग भी ऐसे धगों का शिकार हो चुकी रहे बीजेती सांसा धरंबिर सिंग मीटिंग में बैठे थे इसी दुरान उनके पास बड़सब पर वीडियो कॉल आई थी लेकिन जैसे ही धरंबिर सिंग ने वीडियो पोल को उठाया तो उसमें अश्ली वीडियो चलता हुआ दिखाई दिया हादा कि वो ब्लैक मेलर्स के जासे में नहीं आये और उन्होंने तुरंट साइबर सेल को इसकी सूचना दिया ऐसे में अगर आपके पास भी कोई ऐसा पोल आये और अगर आप भी गलती से फोन उठा ले तो दर है नहीं बलकि इसकी सूचना तुरंट साइबर सेल को दे पिरान के लिएक नहीं ऐसी तमाम अप्डेट्स के लिए देखते रहे न्यूस ब्रोड्कास्ट टॉन इसको नमस्क्राइब